हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth में। दोस्तों FCS Software Solutions के बारे में बात करने वाले हैं और यहाँ पे अगर देखें तो एक ऊपरी लेवल से हमें गिरावट देखने को मिला। अभी बाजार जो है एक रेंज में ट्रेड करती हुई आपको नज़र आ जाएगी। तो आ, समझने की कोशिश करेंगे क्या ये रेंज है, आ, क्या यहाँ पर सपोर्ट लेगा या इसको ब्रेक करके नीचे आएगा, वो भी समझेंगे। साथ में अगर आप इसमें फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो कितना आपके लिए ये सही है वो भी हम डिटेल में समझेंगे, ठीक है ना। फंडामेंटल्स वगैरह भी जानेंगे इसके। तो अब अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, ठीक है ना। अच्छा, डिस्क्रिप्शन में जब आप चेक करोगे ना तो सबसे ऊपर ही आपको एक लिंक मिलेगा एक penny share के वीडियो का, वो वीडियो जरूर देख लेना, बहुत ही खतरनाक वीडियो है आपके लिए। एंड साथ ही साथ उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, चैनल का नाम है मनी सुरक्षा। penny shares के बारे में उस पर आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाया करेंगी, ठीक है ना। चलिए बातचीत को आगे बढ़ाते हैं, चार्ट पे चर्चा बाद में करेंगे। एक बार प्राइस की मूवमेंट आपको दिखा देता हूँ एक महीने के चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर आप देखिए पंद्रह रुपये का भाव आपको यहाँ पे एक समय में दिख जाएगा और अभी जो प्राइस चल रहा है वो अस्सी पैसे का चल रहा है, ठीक है। देखिए penny share है तो penny share में सावधानियां तो बरतनी है, इसलिए Disclaimer के साथ स्टार्ट करूंगा। penny share में इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप सचेत हो जाइए कि ये जो शेयर है वो चलने को आ, कितना भी ऊपर जा सकते हैं, नहीं चले तो चांद तक, अदरवाइज ये अर्श पर यानी जमीन पर भी आ सकता है। जी हाँ बिल्कुल। देखिए तब भी हम अपने तरफ से स्ट्रांग फंडामेंटल वाले वो शेयर्स आपको सजेस्ट करते हैं। FCS Software पे मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मुझे मैसेजेस बहुत सारे आए थे और बहुत सारे हमारे व्यूवर्स का डिमांड था कि कुछ समझाइए इसके ऊपर क्या लगता है, तो उस वजह से मैं आप सबके लिए यह वीडियो लेकर आया हूँ। तो सीधा सबसे ऊपर मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट करूंगा और मार्केट कैप अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको एक सौ सैंतीस करोड़ का मार्केट कैप नज़र आ जाएगा। वहीं अगर करंट मार्केट प्राइस देखेंगे अस्सी पैसा, और अगर हम हाई और लो की बात करें तो एक साल का ये लो है दस पैसे, यानी दस पैसे से लेके एक रुपये पच्चीस पैसे तक भी गया है। देखिए यहाँ पर अगर देखा जाए तो आपके पैसे को दस गुना भी कर दिया है और देखा जाए तो इंसान को नीचे भी लाकर पटक दिया है। कैसे? अगर किसी ने इस दस पैसे बीस पैसे के लेवल में परचेज किया होगा तो उसके पैसे बढ़ गए, लेकिन वही कोई बढ़ता हुआ शेयर देखकर एक रुपये पच्चीस पैसे, एक रुपये बीस पैसे, नब्बे पैसे, अस्सी पैसे, नब्बे पैसे, एक रुपये के रेंज में कोई किया होगा तो उसके पैसे घट गए। सीधा सा बात है ना।
तो शेयर बाजार है, सबके लिए बराबर है, अपना दिमाग अपने सूझबूझ से जो काम करता है वही इसमें आगे निकलता है। बुक वैल्यू की बात करेंगे, एक रुपये अस्सी पैसे का बुक वैल्यू अपने बुक वैल्यू से काफ़ी नीचे शेयर ट्रेड करता हुआ नजर आ जाएगा आपको। आर ओ सी माइनस में नजर आ रहा है। प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे वो नीचे आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर उन्नीस पॉइंट सिक्स आप देख लीजिए, रिटेल आपको नीचे दिखाऊंगा। कंपनी पर कर्जा, जी हाँ बिल्कुल है, पच्चीस करोड़ का कंपनी पे कर्जा मिल जा रहा है। फेस वैल्यू देखेंगे तो एक का फेस वैल्यू, एक रुपए का फेस वैल्यू यहाँ पर नजर आ जाता है। डेट टू इक्विटी रेशो की अगर बात करेंगे जीरो पॉइंट जीरो एट, जो कि एक सही माना जाएगा, ठीक है। अच्छा, शेयर अपने पचास दिन के मूविंग एवरेज को काटता हुआ नजर आ रहा है और कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेट फ्री यहाँ पर दिखा रहे हैं और stock is trading at zero point four five time in its book value, यानी अपने बुक वैल्यू से ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव टाइम नीचे चल रहा है, यानी आपको सस्ता शेयर यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर कुछ कॉन्स भी हैं, आप चाहो तो पढ़ लो। यहाँ पर दिख रहा है company has low interest coverage ratio, the company has delivered poor sales growth, five पाँच साल का देख रहे हो अगर तो प्रमोटर्स की होल्डिंग भी लो है। तो यहाँ पर इतने सारे यहाँ पे आपको कॉन्स मिल गए और फोर पॉइंट क्या मिला, दो मिला। देखिए penny share है, अगर सब कुछ अच्छा होगा तो इसके प्राइस गिरे ही क्यों है, और अगर सब कुछ अच्छा ही होने वाला है तो प्राइस यहाँ पे खड़ा ही क्यों है। हमसे भी बहुत बड़े बड़े दिग्गज बाजार में पड़े हैं, राकेश झुनझुनवाला की बात लगा लो या किसी और की लगा लो, विजय केडिया साहब की लगा लो, यहाँ पर बहुत दिग्गज दिग्गज पड़े हैं। अगर ऐसा कुछ होता कि बहुत बढ़िया इसमें होने वाला है तो ये एक रुपये पे ट्रेड नहीं कर रहा था, अस्सी पैसे पे ट्रेड नहीं कर रहा था, अभी उसका दाम आठ सौ रुपये होता। भाई पॉइंट की बात है ये, हम लेते हैं कुछ फंडामेंटल्स को देखकर, कुछ अपने लक पर भरोसा करके, ठीक है ना। तो इसलिए आप पेनी शेयर्स लेने जाओगे तो सब कुछ अच्छा नहीं मिलेगा, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती ही होती है इसमें। तो क्वार्टरली रिजल्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको दिसंबर का जो सेल्स है वो कम होता हुआ नज़र आ जाएगा। और सेम अगर प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट में भी आपको यहाँ पर गिरावट देखने को मिल जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर देखिए नेट प्रॉफिट अगर मैं सितंबर क्वार्टर की बात करूँ तो एक करोड़ अड़तीस लाख, एक करोड़ अड़तीस लाख का है, और वहीं अगर अभी की मैं प्रॉफिट का बात करूँ तो वो बावन लाख रुपए का सिर्फ दिख रहा है, यानी प्रॉफिट में हमें गिरावट यहाँ पर नजर आ गया है। अब अगर अगर यहाँ पर आप सेल्स पे नज़र डालोगे, टी टी एम ट्वेल्व मंथ का जो डेटा है उसमें सैंतीस करोड़ का नज़र आ जाता है, और जो प्रॉफिट आपको यहाँ पर दिख रहा है वो भैया लॉस रिड्यूस होते हुए दिख रहा है, ठीक है ना। बैलेंस शीट में अगर देखेंगे तो एक सौ पैंतीस करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व भी रखा हुआ है, और वहीं अगर मैं आर ओ सी वगैरह देखोगे आप माइनस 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 ही दिख रहा है।
शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें, प्रमोटर्स की होल्डिंग उन्नीस परसेंट, उन्नीस पॉइंट पैंसठ परसेंट और ये काफ़ी दिनों से यहाँ पे अटका हुआ है। और डी I S ने अपना माल तो थोड़ा बहुत यहाँ पर पड़ा था, वो सितंबर क्वार्टर के बाद निकाल लिया। गवर्नमेंट के पास थोड़ा सा माल पड़ा हुआ है, पब्लिक के पास अस्सी परसेंट पड़ा हुआ है। इसमें से कुछ आपको बड़े नाम भी नज़र आ जाएंगे, यानी तीस एक परसेंट माल जो है वो बड़े हाथों में है। दिव्या खन्ना, पंकज खन्ना, अनिता खन्ना। देखिए यहाँ पर क्या है कि एक खन्ना खन्ना जो समझ में आ रहा है ना, ये पूरा का पूरा माल एक ही फैमिली के पास है। और यहाँ पर Prahlad states and properties private limited, ये भी आ, कोई ना कोई है। तो अब इस निष्कर्ष पे हम क्या निकल रहे हैं, हम समझने की कोशिश करेंगे। देखिए यहाँ पर हमें लो पॉइंट क्या क्या मिला, हमें प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ देखने को मिली। प्रॉब्लम्स हमें एक ये देखने को मिल रहा है कि कंपनी का जो ग्रोथ रेट है वो ठीक तरीके से अभी ग्रोथ नहीं हो रहा है। एंड सेकंड क्या है, उन्नीस परसेंट का सिर्फ प्रमोटर्स का हिस्सा यहाँ पर आपको नज़र आता है। तो यहाँ पे हमारा जो रिकमेंडेशन है वो मैं अपने हिसाब से, जो मैं एज ए Educational purpose बोलूँगा, मैं यही कहूँगा कि यहाँ पर बहुत कम अमाउंट से इन्वेस्टमेंट किया जाना चाहिए। और अगर मैं देखूँ तो ये वाला रेंज अगर ये किसी दिन क्लोजिंग देता है, यानी अस्सी पैसे के नीचे अगर क्लोजिंग आ जाती है पचहत्तर पचहत्तर पैसे के पास, तो भैया ये बहुत जल्दी ही आपको चौवन पैसे, यानी ये वाला जो है बावन पैसे चौवन पैसे का रेंज आपको यहाँ पर ज़रूर दिखा देगा। साठ पैसे के पास तो बेशक आपको लेके आ जाएगा। तो हमें जो यहाँ पर अगर आप बाइंग करते हैं, कल का दिन समझ लीजिए आपने बाइंग कर लिया, आपने दो सौ रुपये लगा दिया, तो आपको इंतज़ार करना है आ, इस रेंज में बाकी और थोड़े बहुत पैसे आपको लगाने हैं। उसके बाद फिर होप है कि यहाँ से ये रिटर्न करेगा। तो भैया होप करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। Thank you so much guys, thanks for watching this video.